हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Pharma MCQ में। तो देखिए आज की वीडियो में क्या लेके आई हूँ आप लोगों के लिए। देखिए आपका जो है उड़ीसा में आ, फार्मासिस्ट का जो एग्ज़ाम हुआ है, ओ एस एस सी में जो फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम हुआ है ट्वेंटी जैन को, है ना, कल ही एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। तो बहुत से स्टूडेंट्स ने ये क्वेश्चन पेपर मुझे प्रोवाइड कराया। सबसे पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत thanks, दिल से thanks आप लोगों को कि आप जो ये क्वेश्चन पेपर और जो आपके आंसर कीज़ होती हैं आप मेरे साथ शेयर करते हैं। ओके, तो देखिए इसमें जो है हंड्रेड क्वेश्चंस हैं और जो है लगभग लगभग क्वेश्चंस हमने चैनल पे डिस्कस करे हुए हैं, आप लोग देखना। और क्वेश्चन पेपर जो है ईजी ही है, ठीक है। तो एक बार देखते हैं कैसे क्या क्वेश्चंस में पूछे गए हैं। ओके, तो ये जो प्रीवियस ईयर के पेपर जितने भी होते हैं आपके, जितने भी अपकमिंग गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्जाम्स होते हैं ना, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं। ओके, देखिए क्वेश्चन है हमारा आ, और देखिए अगर आप किसी भी गवर्नमेंट फार्मासिस्ट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रही हैं तो हमारे चैनल पर हमने आ, अभी three three thousand M C Qs की सीरीज भी स्टार्ट करी हुई है, ठीक है, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। और देखिए क्वेश्चन हमारा, which factor can influence the rate of drug absorption. Rate of drug absorption को कौन कौन से फैक्टर्स जो इसमें से कौन से फैक्टर जो इन्फ्लुएंस करेंगे, ड्रग का मेटाबॉलिज्म है, फूड इन the stomach है, एक्सक्रीशन रेट है या डिस्ट्रीब्यूशन टू टिश्यू। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, फूड इन the stomach हो जाएगा। नेक्स्ट है range of bacterial species a particular antibiotic can target is known as antibiotic resistance है, antibiotic culture, spectrum and nourishment. तो क्या होता है ये एंटीबायोटिक स्पेक्ट्रम होता है ना। नेक्स्ट है insulin is responsible for maintenance of. तो इंसुलिन किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, तो इंसुलिन क्या करता है, ब्लड के ग्लूकोज लेवल को मेंटेन करके चलता है, ब्लड का ग्लूकोज लेवल तो उसको रेगुलेट करता है इंसुलिन, है ना। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, blood glucose level, answer is option A आप लोगों ने करा है तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है thyroxine stimulating hormone T S H release होता है कहाँ से, मैंने आपको बता रखा है पिट्यूटरी के हार्मोन्स के बारे में, एंटीरियर लोब से कौन से हार्मोन सिक्रेट होते हैं, पोस्टीरियर लोब से कौन से हार्मोन सिक्रेट होते हैं। तो आपसे तो बिल्कुल सिंपल ही पूछा हुआ है कि टी एस एच कहाँ से रिलीज हो रहा है, एंटीरियर पोस्टीरियर का भी नहीं पूछा हुआ, सिंपल टी एस एच कहाँ से रिलीज होता है। तो हमारा जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है ना, इसकी एंटीरियर लोब से सिक्रेट होता है हमारा थायरोक्सिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ओके, आपने पिट्यूटरी कराया तो बिल्कुल सही है। Next which of the following is not a disease but a symptoms. कह रहे हैं इसमें से कौन सा डिजीज नहीं है, एक सिम्टम है। थायराइड क्या है, डिजीज है, डेंगू, मीजल सब डिजीज है। टैकीकार्डिया जो हार्ट रेट इंक्रीज होता है टैकीकार्डिया, तो it is not a disease but a symptoms. Okay, तो ये सिम्टम हो जाएगा। Next process of drug metabolism often involve the conversion of lipophilic drug. देखिए ड्रग मेटाबॉलिज्म जो होता है उसमें क्या होता है, लिपोफिलिक ड्रग जो होती है, लिपिड सोल्यूबल ड्रग होती है, वो, वो क्या होती है, वो हाइड्रोफिलिक ड्रग में कन्वर्ट होती है वाटर सोल्यूबल फॉर्म में, ताकि वो एब्जॉर्ब नहीं हो और एक्सक्रीट आउट हो जाए। ओके, तो लिपोफिलिक से क्या बनता है, हाइड्रोफिलिक। देखिए मोर वाटर सोल्यूबल कंपाउंड्स बिल्कुल सही है, less water soluble into complex या मोर लिपोफिलिक, ऐसा नहीं होगा, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा। ओके, जैसे which of the following protect cardiac system, cardiac system जैसे कि हमारा हार्ट हो गया है ना, तो इसको कौन प्रोटेक्ट करेगा, रिब्स करेंगे, स्टमक करेगा, या फिर और ऑप्शंस में क्या दिया आपको देख लीजिए एक बार ही, वैसे तो रिब्स आंसर हो जाएगा है ना, और ऑप्शंस में आपको फीमर और स्टेपिस दिया है, ठीक है, तो फीमर स्टेपिस नहीं होगा ना, तो आपका फीमर तो वैसे ही आपकी लॉन्गेस्ट जो बोन आपका फीमर थाई बोन बोलते हैं, तो पैरों में होती है, तो ये कैसे करेगी, तो आपका बिल्कुल सिंपल ही क्वेश्चन है। देखिए रिब्स आ जा, आपका आंसर आ जाएगा ना, ट्वेल्व पेयर आपकी रिब्स होती है, ऑप्शन ए आपने करा है तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन हमारा, Total number of bones in the adult human body, तो अडल्ट में पूछी हुई है बोन्स है ना, तो स्केलेटल सिस्टम का जब आप वीडियो देखेंगे ना तो आपको बता रखा है कितने दो सौ छह बोन्स होती है अडल्ट में। अगर आप स्केलेटल सिस्टम का वीडियो देखेंगे तो फर्स्ट क्वेश्चन मैंने यही आपको करा रखा है। Okay, O T C stands for, देखिए ओवर the counter drugs होती है O T C over the counter, बहुत बार एक क्वेश्चन रिपीट होता है, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, बहुत बार आता है, आप वीडियोस देखेंगे तो मैंने आपको ये भी बता रखा है। Next medications taken for prevention of a disease, एक डिजीज की प्रिवेंशन के लिए जो मेडिकेशंस लेते हैं उन्हें क्या कहेंगे, प्री वर्कआउट ड्रग कहेंगे, प्रोफाइलैक्टिक ड्रग कहोगे, अर्ली ड्रग या रिचार्ज ड्रग। देखिए ऑप्शंस मतलब बिल्कुल सिंपल से ऑप्शंस दे रखा, प्रोफाइलैक्टिक ड्रग हो जाएगी ना। नेक्स्ट है geometric isomerism is most commonly observed in compounds with, तो कौन से कंपाउंड्स में जो मोस्ट कॉमनली ऑब्जर्व होते हैं geometric isomerism, single bonds, triple bonds, cis trans configuration या एलिफेटिक स्ट्रक्चर, तो सिस ट्रांस कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। नेक्स्ट है which dosage form is specifically designed for delivering medications directly into rectum, है ना, कौन सी डोजेस फॉर्म होती है जिससे क्या होता है ये जो मेडिकामेंट्स होते हैं रेक्टम में डिलीवर किए जाते हैं। देखिए सपोजिटरी दिया, लोजेंजेस, ट्रोचेस या आपका सबलिंगुअल टैबलेट्स, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, सपोजिटरीज हो जाएगा ना। नेक्स्ट है maximum amount of food absorption, जो फूड का जो एब्जॉर्प्शन, मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन कहाँ होता है, माउथ में होता है, स्टमक में, इसोफेगस या इंटेस्टाइन। देखिए जो फूड का जो एब्जॉर्प्शन होता है ना वो आपका इंटेस्टाइन में होता है। ओके, ऑप्शन डी आप लोगों ने करा है तो बिल्कुल सही है। How many sensory organs are present, देखिए तो ये तो बिल्कुल ही बेसिक है, सेंसरी ऑर्गन आपके कितने होते हैं, फाइव होते हैं, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Which of the following has a specialize specialization to treat cancer, cancer को ट्रीट करने के लिए स्पेशलाइजेशन का नाम बताना है, ऑर्थोपेडिक है, पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजिस्ट या पल्मोनोलॉजिस्ट, तो ये ऑन्कोलॉजिस्ट हो जाएगा है ना, option C. Next which of the following is transition metal, तो अभी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के हमने थ्री थाउजेंड MCQ की सीरीज में ना ये इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री अभी स्टार्ट करके दो वीडियो अपलोड करें, आप लोग देखना। ट्रांजिशन मेटल वाला क्वेश्चन मैंने आपको अभी कराया ही है, ये पेपर कल हुआ था ट्वेंटी को मॉर्निंग में मैंने वीडियो डाला था, ये क्वेश्चन उसी में था। ये का ये क्वेश्चन है सोडियम, कॉपर, क्लोराइड, क्लोरीन है, कार्बन, तो मैंने आपको कॉपर आंसर बताया उसमें ऑप्शन बी।
नेक्स्ट है which type of reaction is used to convert alkane to alkene. देखिए एल्केन से एल्कीन कन्वर्ट होते कौन से टाइप की रिएक्शंस होती है, हाइड्रोलिसिस है, सब्स्टिट्यूशन है, एलिमिनेशन है, एडिशन, ठीक है। तो ये आप देख लेना, केमिस्ट्री थोड़ा सा मेरा वीक है तो केमिस्ट्री का आप लोग देख लेना इसका आंसर क्या होगा, ओके। बाकी what is the I U P A C name for C H three C H two C H two C H two O H. तो आपका देखिए इसमें चार कार्बन है, तो चार कार्बन के लिए आपका मेरे हिसाब से ब्यूट वर्ड यूज होता है ना, तो आपका ये ब्यूटेनोल हो जाना चाहिए, एक दो तीन चार ही कार्बन है ना, तो आपका ब्यूटेनोल हो जाएगा ऑप्शन सी। जैसे morphine belong to the class of drugs under which schedule as per drug and cosmetic act. तो मॉर्फिन जो है कौन से शेड्यूल में आता है आपका, ये आपने बताना है। तो आपका नारकोटिक ड्रग साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस में आ जाना चाहिए ना, तो शेड्यूल एक्स में आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है healthy individual has a systolic blood pressure. तो सिस्टोलिक आपका जो ब्लड प्रेशर जो आप लोग पढ़ते हो वन ट्वेंटी बाई एटी जो आप लोग पढ़ते हो ना, तो इसमें सिस्टोलिक होता है और ये सिस्टोलिक होता है ना, ये डायस्टोलिक होता है, ऊपर वाला सिस्टोलिक होता है ना, तो one twenty M M H G हो जाएगा आपका जो है systolic, option C. Next question देख लीजिए ट्वेंटी वन में क्या दिया हुआ आपको, C D S C O, simple आपका C D S C O का फुल फॉर्म आप लोगों से पूछा हुआ है, है ना। डी आपको जो जूरिस्प्रूडेंस के क्वेश्चन मैंने आपको करा भी रहा है, central drug standard control organisation, central drug standard control organisation option B में दिया है ना, ऑप्शन बी राइट है। फीफो का full form first in first out, इससे इजी क्या होगा, first in first out. Next which of the following is not a test for tablet की वैल्यूएशन के टेस्ट में देखिए डिसइंटीग्रेशन टेस्ट आता है, डिसोल्यूशन टेस्ट आता है, फ्राइबिलिटी आता है, लेकिन ये सोल्यूशन विस्कोसिटी नहीं आता, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next which of the statement is not true for typhoid के लिए कौन सी बात सही नहीं है, गलत है बताइए। देखिए it is caused by contaminated water and food, it is caused by salmonella typhi, बिल्कुल सही है, टाइफॉइड का कॉज ऑर्गेनिज्म क्या होता है, साल्मोनेला टाइफाई होता है। It is not treatable, तो कह रहे हैं कि टाइफॉइड ट्रीटेबल ही नहीं है, इसको ट्रीट ही नहीं कर सकते, ऐसा तो नहीं होता ना, तो ट्रीट तो कर ही सकते हैं, it is not treatable आपका जो है ये नॉट में यही आ जाएगा। बाकी high fever is one of the symptoms, okay. Next देखिए क्वेश्चन, एम डी आई मतलब कि मीटर डोज इनहेलर्स जो होते हैं कॉमनली किस में यूज करेंगे, M D I meter dose inhalers जो होते हैं, देखिए asthma, toothache, liver damage, malnutrition, तो अस्थमा में यूज करेंगे ना, ऑप्शन ए। जैसे इंसुलिन is produced by, तो इंसुलिन जो है हमारे पेनक्रियाज में आइलेट ऑफ लैंगरहैंस की बीटा सेल से प्रोड्यूस होता है। इसमें सिंपल पूछा आपसे पेनक्रियाज, आपने आंसर करना था ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है LASA stands for look alike sound alike, है ना, तो L A S A hospital and clinical pharmacy के हंड्रेड क्वेश्चंस का वीडियो है, आप देखना उसमें इस ये क्वेश्चन भी आपको उसमें मिलेगा, फीफो वाला भी है उसमें, ये लासा वाला भी है। लुक अलाइक साउंड अलाइक कौन सा ऑप्शन में, लुक अलाइक साउंड अलाइक ये ऑप्शन बी में ही है ना। नेक्स्ट डिमेंशिया, डिमेंशिया मतलब कि लॉस ऑफ मेमोरी, डिमेंशिया का मतलब क्या होता है, लॉस ऑफ मेमोरी, है ना। तो मैंने आपको बताया था ये टर्मिनोलॉजीज जो होती है इंपॉर्टेंट होती है।
Loss of memory is dementia. जैसे वॉरफरिन एस्पिरिन will show, देखिए वॉरफरिन और एस्पिरिन की इंटरेक्शन है वो किस टाइप की है। देखिए वॉरफरिन तो आपका एंटीकोएगुलेंट है और एस्पिरिन एंटी प्लेटलेट होती है, मतलब कि जो प्लेटलेट का एग्रीगेशन होता है उसको इनहिबिट कराती है, है ना, और ये एंटीकोएगुलेंट है, दोनों का सिमिलर से एक्शन हो गया तो सिनर्जिस्टिक हो जाना चाहिए ना, ऑप्शन बी। नेक्स्ट कैलामाइन is, तो कैलामाइन क्या है, zinc sulphate, zinc oxide, zinc carbonate या जिंक हाइड्रोक्साइड। जिंक ऑक्साइड होता है, zinc oxide and ferric oxide होता है ना कैलामाइन में, जिंक ऑक्साइड हो जाएगा option B. Next powder that absorb, जो मॉइस्चर एब्जॉर्ब करते हैं उन पाउडर्स को क्या कहेंगे, जो मॉइस्चर एब्जॉर्ब करते हैं वो हमारे हाइग्रोस्कोपिक पाउडर्स होते हैं ना, जो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेंगे। नहीं तो लुगोल सोल्यूशन, तो एक्वास आयोडीन सोल्यूशन आपको पता ही है लुगोल सोल्यूशन होता है, क्या होता है, एक्वास आयोडीन सोल्यूशन। तो इसमें क्या प्रेजेंट है, आयोडीन प्रेजेंट है, option D. Next solutions are, solutions क्या होते हैं, बाईफेजिक होते हैं, मोनोफेजिक, मल्टी लेयर्ड सस्पेंशन, तो सॉल्यूशंस मोनोफेजिक हो जाएंगे। Next which of the following size of capsule, देखिए लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट पे क्वेश्चन बहुत बार बनता है, तो स्मॉलेस्ट को तो हम ऐसे याद रखते हैं कि फाइव जो होता है ना, ये स्मॉलेस्ट के एस को हम फाइव से रिलेट करके याद करते हैं, तो स्मॉलेस्ट तो आपका फाइव वाला होता है और ट्रिपल जीरो जो होता है हमारा लार्जेस्ट होता है। इसके ऑप्शन में देखिए आपको कौन सा दिया हुआ है, थर्टी फोर का ऑप्शन देखिए, नेक्स्ट ऑप्शन, तो इसमें आपको जीरो ही दिया हुआ है, ओके, ट्रिपल जीरो नहीं मिला तो जीरो वाला स्मॉलेस्ट हो जाएगा, मतलब कि लार्जेस्ट हो जाएगा ना, लार्जेस्ट ही पूछा हुआ ना इसमें। आ, क्या है इसमें देखिए लार्जेस्ट को, तो इसके ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हम, हमारा जीरो वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है sunscreen is S P F fifteen, तो कह रहे कि जो सनस्क्रीन होते हैं ना उसमें एस पी एफ होता है ना, तो एस पी एफ फिफ्टीन का मतलब क्या है, देखिए protection in sun for fifteen minutes without getting a sunburn, protection in sun for fifteen hours without getting a sunburn, up to fifteen times more solar energy required to produce a sunburn या कंपेयर टू अनप्रोटेक्टेड स्किन, या फिर protection for fifty one fifty minutes. ठीक है, तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, protection for one fifty minutes. जैसे इंसुलिन is है, तो इंसुलिन क्या है, एक ड्रग है, एक एंजाइम है, हार्मोन है, लिगेंड है, तो इंसुलिन क्या है, एक हार्मोन होता है।
क्वेश्चन है oil
Okay, in water contain oil as, ठीक है, जो आपके इमल्शंस होते हैं, ऑयल इन वाटर की बात हो रही है। ओके, तो ऑयल इन वाटर में ऑयल क्या होता है, डिस्पर्स्ड मीडियम है, डिस्पर्जन मीडियम है, सोल्यूबलाइजर या बफर। देखिए जो ऑयल इन वाटर इमल्शंस होते हैं उसमें जो ऑयल होता है वो हमारा डिस्पर्स्ड फेज होता है। क्या होता है, डिस्पर्स्ड फेज होता है, है ना। और जो हमारा क्या वाटर होता है, वाटर क्या होता है, हमारा कॉन्टिन्यूअस फेज होता है। क्या होता है, कॉन्टिन्यूअस फेज, मतलब ऐसे कह लीजिए ऑयल डिस्पर्स्ड फेज और वाटर जो है डिस्पर्जन मीडियम, है ना। तो हमसे पूछा है ऑयल, तो ऑयल क्या है, डिस्पर्स्ड फेज, मतलब कि डिस्पर्स्ड मीडियम बोल सकते हैं, है ना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो है ए हो जाएगा, ऑयल इन वाटर में ऑयल डिस्पर्स्ड मीडियम होता है। और अगर आपसे अपोजिट पूछ लेते, वाटर इन ऑयल की बात पूछते, है ना, वाटर इन ऑयल में पूछ लेते, तो इसमें वाटर डिस्पर्स्ड फेज होगा और ऑयल क्या हो जाएगा, कॉन्टिन्यूअस फेज होता है। ओके, नेक्स्ट है COVID nineteen was caused by, तो जो कोविड नाइनटीन है इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या था, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस या एल्गी, तो सभी को पता है वायरस, है ना। Next I C M R stands for, तो मैंने आपको बताया था अभी जो है फुल फॉर्म के ऊपर क्वेश्चंस बन रहे हैं। आई सी एम आर जो है इंडियन होता है, देखिए फर्स्ट जो है आई से ही निकल के आ गया आपका Indian Council of Medical Research. जैसे largest bone of the body, body की लार्जेस्ट बोन बताने, सबसे बड़ी बोन कौन सी है, स्टेपिस तो स्मॉलेस्ट होती है, तो लार्जेस्ट तो हमने क्या पढ़ा है, फीमर पढ़ा है ना, थाई बोन जो होती है। ऑप्शन सी आपने बिल्कुल सही करा है। नेक्स्ट है structural and functional unit of human nervous system. Nervous system की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट हमारी क्या होती है, न्यूरॉन्स होता है, ये भी हमने पढ़ लिया। जैसे P H of stomach is acidic due to presence of, देखिए स्टमक का जो पी एच क्या है, एसिडिक होता है, क्यों होता है, एच सी एल की वजह से होता है, सभी को पता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ऑप्शन ए आपने बिल्कुल सही करा होगा। ऐसा यूनिट ऑफ टेम्परेचर, तो देखिए टेम्परेचर क्या ऐसा यूनिट पूछी हुई है, ठीक है, तो इसमें मैंने इसको सर्च करा तो कैल्विन लिखा हुआ था, ओके, बाकी आप देख लेना इसका कैल्विन आंसर जो है मेरे हिसाब से ठीक होना चाहिए। नेक्स्ट है sterilization using flame directly is known as, ठीक है, जो आपका फ्लेम यूज करते हैं स्टरलाइजेशन में, डायरेक्टली फ्लेम यूज करेंगे, देखिए वो आपका ड्राई हीट स्टरलाइजेशन है, मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन है, इंसिनरेशन है, केमिकल स्टरलाइजेशन, तो ये आपका ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में हो जाएगा, है ना, क्योंकि ड्राई हीट के डिफरेंट डिफरेंट इसमें टेक्निक होता है कि आपका इसमें ये फ्लेमिंग भी आता है, इंसिनरेशन भी इसमें आ जाता है, ठीक है, तो ये आपका ड्राई हीट हो जाएगा ऑप्शन ए। जैसे what is added to improve the product shelf life, देखिए प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ को जो है इंप्रूव करने के लिए ना क्या ऐड करेंगे, देखिए डाइल्यूएंट है ना, जिन्हें फिलर्स भी बोलते हैं, जो बल्क बढ़ाने के लिए ऐड करते हैं, प्रिजर्वेटिव, बाइंडर, ग्लाइडेंट। तो बताइए शेल्फ लाइफ को इंप्रूव करने के लिए क्या ऐड करोगे, बिल्कुल सिंपल है, प्रिजर्वेटिव्स ऐड होते हैं, है ना। फिर क्या है फर्स्ट डिस्कवर एंटीबायोटिक, सबसे पहले कौन सी एंटीबायोटिक डिस्कवर डिस्कवर की गई थी, इरिथ्रोमाइसिन, पेनिसिलिन, पिप्रासिलिन, एजिथ्रोमाइसिन, तो हम पढ़ते हैं पेनिसिलिन, है ना, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है nitrogen is important constituent, तो नाइट्रोजन किसमें प्रेजेंट है, देखिए ग्लाइसिन है, ग्लूकोज है, देखिए आपने ग्लूकोज का जो formula C six H twelve O six ही होता है, तो नाइट्रोजन कहीं है, तो आपका जो फ्रक्टोज है, गैलेक्टोज है, तीनों ही वैसे मोनोसेकेराइड्स हैं आपके, ना, वही C six H twelve O six होंगे, तो इसमें नाइट्रोजन है क्या कहीं, बिल्कुल नहीं दिख रहा, तो ग्लाइसिन ही हो जाएगा ऑप्शन ए, है ना। फिर फोर्टी सेवन का ऑप्शन ए आप लोगों ने करा है तो बिल्कुल सही है। फोर्टी एट क्वेश्चन क्या है, Bond form by sharing of electron, electron की शेयरिंग से जो बॉन्ड बनता है ना उन्हें क्या कहेंगे, देखिए hydrogen bond, ionic coordinate, covalent, तो ये आपके कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं, ओके, तो कोवेलेंट बॉन्ड अगर आपने करा है तो बिल्कुल सही है। तो which of the following is stored in adipose, देखिए एडिपोज टिश्यू जो होते हैं इनमें क्या स्टोर होता है, प्रोटीन, फाइबर, फैट, कार्बोहाइड्रेट, तो एडिपोज टिश्यू में क्या स्टोर होगा, फैट स्टोर होगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। कैंसर क्या है, कैंसर is, तो कैंसर कैंसर क्या होता है, अनकंट्रोल्ड सेल डेथ होता है, कंट्रोल सेल डेथ, अनकंट्रोल, देखिए इसमें कैंसर में होता क्या है, अनकंट्रोल्ड सेल ग्रोथ होता है, ओके, ऑप्शन अगर आपने सी करा है तो बिल्कुल सही है।
फिर क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, which of the following example of loop diuretic. Loop diuretic को देखते ही समझ जाइए, ऑप्शन देखिए फ्यूरोसिमाइड है, हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड तो थायजाइड्स में आ गया, स्पाइरोनोलैक्टोन दिया है, पोटेशियम स्पेयरिंग में मिटोलाजोन दिया है। Loop diuretic commonly used to treat oedema and hypertension, तो हमारा furosemide loop diuretic high ceiling diuretics में आता है फ्यूरोसिमाइड, है ना। Answer is option A. Next हमारा क्वेश्चन क्या दे रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है in the context of pharmacokinetic what does the term half life represent. T half के ऊपर हाफ लाइफ जनरल pharmacology के एमसीक्यूज आप देखिए, हाफ लाइफ के ऊपर एज it is question आपको मिल जाएगा, हाफ लाइफ क्या रिप्रेजेंट करता है। Okay, time it take for a drug to reach its peak concentration, time it take for half of drug to be eliminated from the body, duration of action of drug, time it take for a drug to be absorb in the body. तो क्या आंसर आपका निकल के आ रहा है, ऑप्शन बी निकल के आ रहा है ना, time take half of the drug to be eliminated from the body. Option आपने अगर बी करा है तो बिल्कुल सही है। फिफ्टी थ्री में क्या है, primary mechanism of action of statin medications in treating hypercholesterolemia. Statins का सिंपल मैकेनिज्म, स्टैटिन्स कितनी बार बताया, H M G CoA reductase inhibitors में हमारे स्टैटिन्स आते हैं, simvastatin, lovastatin, pravastatin, rosuvastatin, different different statins. Statins होते क्या है, H M G CoA reductase inhibitors होते हैं ना। ऑप्शंस में क्या मिला आपको, inhibition of cholesterol absorption, stimulation of bile production. Next option क्या है, inhibition of H M G CoA reductase मिल गया ना आपको, ऑप्शन सी, है ना। तो आपका जो है ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। बाकी एक्टिवेशन ऑफ लिपोप्रोटीन लाइपेज तो ये भी नहीं होता है ना। तो आपका आंसर क्या होना था, ऑप्शन सी आपने बिल्कुल सही करा होगा मेरे हिसाब से। जैसे primary goal of G M P, good manufacturing practices, जो जीएमपी होता है इसका प्राइमरी रोल बताना है। G M P guideline in pharmaceutical industry में प्राइमरी रोल जीएमपी गाइडलाइंस का देखिए, ensuring the safety and efficacy of pharmaceutical product, marketing and promotions of pharmaceuticals, cost reduction in drug manufacturing, expediting the drug approval process. Okay, तो जीएमपी का ये मेरे हिसाब से ऑप्शन ए ही हो जाएगा ना, ensuring the safety and efficacy of pharmaceutical product. Okay, next है आपका question, the context of pharmaceutical dosage form, what does the term enteric coating refer to. Enteric coating तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार बहुत से एग्जाम में इसके क्वेश्चंस बने हैं। टैबलेट के एमसीक्यूज मैंने आपको कराए तो एंटेरिक कोटिंग के कितने क्वेश्चंस कराए, जितने क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए सारे क्वेश्चंस आपको कराए थे। तो एंटेरिक कोटिंग का क्वेश्चन आपका बिल्कुल सही होना चाहिए। देखिए coating that enhance the taste of tablet, तो ऐसा तो कुछ होता नहीं एंटेरिक कोटिंग में, काट दीजिए। Coating that delay drug release until it reach the small intestine, बिल्कुल सही बात है। देखिए ड्रग रिलीज जब कराएगी जब स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचेगी, क्योंकि स्टमक में इसमें ड्रग मेडिकामेंट रिलीज नहीं होता, स्मॉल इंटेस्टाइन में ही एंटेरिक कोटिंग में जो मेडिकामेंट रिलीज होता है, है ना। तो हमारा ये आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। बाकी ऑप्शन में देखिए coating that protect drug from light, तो ऐसा नहीं होता। Coating that improve drug absorption the stomach, ऐसा भी नहीं होता। अगर आपने ऑप्शन बी करा तो आप बिल्कुल सही हैं। ओके, फिफ्टी सिक्स देखिए, what is the primary purpose of nebulizer? Nebulizer in respiratory therapy में नेबुलाइजर का पर्पस बताइए। देखिए, to deliver oxygen to patients, to administer intravenous medication, तो आईवी मेडिकेशंस को एडमिनिस्टर करोगे तो नेबुलाइजर का क्या काम है, है ना। To convert liquid medications into a fine mist for inhalation या टू मेजर लंग कैपेसिटी, तो लंग की कैपेसिटी के मेजर करें तो I think मेरे हिसाब से स्पायरोमीटर पढ़ते हैं हम लोग, है ना। तो देखिए नेबुलाइजर का क्या काम है, ये ऑप्शन सी हो जाएगा, ये लिक्विड मेडिकेशंस को फाइन मिस्ट में कन्वर्ट करेगा फॉर इनहेल करने के लिए, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा ना। जैसे which vitamin is essential for the synthesis of collagen and the maintenance of connective tissue. देखिए कोलाजन के बारे में आपको बहुत बार बताया, विटामिन सी के बारे में जब भी हम बात करते हैं इसको क्या बोलते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड भी बोलते हैं। इसकी डेफिशिएंसी से स्कर्वी डिजीज होती है और कोलाजन की सिंथेसिस में हेल्प करता है, टायरोसिन के मेटाबॉलिज्म में और आयरन के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। हर बारी मैं आपको विटामिन सी की सारी बातें बताती हूँ। स्ट्रक्चर सिमिलर टू हेक्सोज होता है। विटामिन के एमसीक्यू का मैंने अभी सिक्सटी फाइव क्वेश्चंस का वीडियो डाला है, आप देखना, विटामिन के क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आते हैं। ओके, देखिए vitamin is essential for synthesis of collagen and the maintenance of connective tissue, आपका विटामिन सी हो जाएगा जो आपको ऑप्शन बी में दिया है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, विटामिन सी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है fifty eight, what is the function of blood brain barrier? Triple B जो है ब्लड ब्रेन बैरियर का फंक्शन बताइए। To prevent entry of drug into blood stream, to facilitate drug metabolism, to protect brain from harmful substance, to enhance drug absorption. तो ऑप्शन सी लग रहा है मेरे को बिल्कुल सही, to protect brain from harmful substance है ना। नेक्स्ट फिफ्टी नाइन क्या है, Primary function of a bronchodilator in the treatment of respiratory conditions में ब्रोंकोडायलेटर का प्राइमरी फंक्शन आप लोगों ने बताना है। ब्रोंकोडायलेटर क्या करेंगे, ब्रोंकाई को डायलेट करेंगे, है ना। देखिए to reduce inflammation in the airway, to promote mucus production, to dilate the airway and improve air flow, to suppress cough reflex. तो ऑप्शन सी हो जाएगा, डायलेट करेंगे एयरवे को, है ना, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next, which of the following dose form is designed to release medicament gradually over an extended period, maintaining a constant drug level in the blood stream? तो कौन सी है ये? इमीडिएट रिलीज हो जाएंगी, बिल्कुल नहीं होंगी, सस्टेन्ड रिलीज होंगी। और ऑप्शन देखिए इफरवेसेंट या च्यूएबल। तो आपके चार ऑप्शंस में क्या आंसर निकल के आ रहा है? ऑप्शन बी निकल के आ रहा है ना, बिल्कुल सही है आप लोग, सस्टेन्ड रिलीज टैबलेट्स होंगी। सिक्सटी वन में क्या पूछ लिया आपसे, What is the term for the process in which solid directly transition into a gas? देखिए solid से सीधा गैस बन रहा है without passing through the liquid phase, बिना लिक्विड की फॉर्मेशन के सीधा solid से गैस बन रहा है। कंडेंसेशन, वेपोराइजेशन, सब्लिमेशन, डिपोजिशन। तो सब्लिमेशन के बारे में आपको बता रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
Freeze drying, lyophilisation, sublimation drying हमने पढ़ा था ना, तो ये सब्लिमेशन होता है, सॉलिड सॉलिड से डायरेक्टली गैस की फॉर्मेशन होती है, बहुत important answer is option C. Okay, P H scale measure the acidity और बेसिसिटी ऑफ ए सब्सटेंस। अब पीएच ऑफ सेवन इंडिकेट, तो मैंने आपको पीएच स्केल की बताया था, ये जीरो टू फोर्टीन होता है, है ना, less than seven acidic, more than seven basic, और P H equal to seven is neutral, है ना। तो हमने अभी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो क्वेश्चन स्टार्ट करे हो ना, उसमें आप देखना आपको आपको ये क्वेश्चन मिलेगा, हमने उसमें स्केल बताया आपको जीरो टू फोर्टीन होता है, फिर मैंने आपको उसकी एक्सप्लेनेशन में बताया है लेस देन सेवन। वैसे इतना मतलब कॉमन सा बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, पीएच सेवन सभी को पता होगा कि न्यूट्रल होता है। ओके, ऑप्शन आपने ए बिल्कुल सही करा होगा। जैसे what is the term for a substance that can act as both acid और बेस, मतलब कि एसिड भी है वो बेस भी है, तो सोल्ट है, न्यूट्रल सब्सटेंस है, एम्फीफाइल है या एम्फोटेरिक, तो वो एम्फोटेरिक हो जाएंगे, है ना, एसिड भी होंगे बेस भी होंगे। Substance that speed up a chemical reaction, देखिए केमिकल रिएक्शन को स्पीड अप करा रहे हैं without being consume in the process, chemical reaction में कंज्यूम नहीं होते, बस उसको क्या करते हैं स्पीड अप कराते हैं, तो ये आपके कैटलिस्ट होते हैं, रिएक्टेंट होते हैं, प्रोडक्ट या इनहिबिटर, तो ये हमारे कैटलिस्ट होते हैं, है ना। नेक्स्ट है what is the which of the following is noble gas, तो बिल्कुल ये बेसिक केमिस्ट्री का बेसिक आपसे पूछा हुआ है। नोबल गैस कौन सा है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हीलियम है, क्लोरीन, तो ये मेरे हिसाब से ये हीलियम हो जाएगा ना नोबल गैस। नेक्स्ट है chemical formula for sulphuric acid. देखिए मैं अभी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जब मैं क्वेश्चंस आपको करा रही थी, मैंने आपसे कहा था कि सिंपल बेसिक फॉर्मूला आप लोगों से पूछ लेते हैं, है ना, जैसे K M N O four होता है आपका, है ना, आपका अभी तो सल्फ्यूरिक एसिड पूछा है जो हमारा H two S O four होता है, है ना, पोटाशियम परमैंगनेट का के एम एन ओ फोर, मतलब basic basic boric acid H three B O three होता है, barium sulphate B A S O four होता है, है ना, sulphuric acid H two S O four होता है। इतना बेसिक सा आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन बी आप लोगों ने बिल्कुल सही करा होगा। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मीथेन का पूछा हुआ है, C S C S two C S three C H four हो जाएगा ना, ऑप्शन डी हो जाएगा, methane C H four. Next है chemical symbol for element gold. Gold का सिंबल देखिए मैंने आपको ये भी बताया था केमिस्ट्री में बेसिक आपसे कई बार सिंबल्स भी पूछ लेते हैं ना। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो अभी थ्री थाउजेंड MCQ की सीरीज मैंने स्टार्ट करके इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के दो वीडियो डाले अभी उसमें, तो उसमें देखना मैंने आपको ये बात कही है कई बार सिंबल्स पूछे जाते हैं, है ना, जैसे मैंने आपको टिन का एग्जाम्पल देके भी बताया था उसमें, ठीक है। तो G D A U A gold के लिए हमारा ए यू आता है। ओके, ऑप्शन आपने बी बिल्कुल राइट करा होगा मेरे हिसाब से। ओके, सिक्सटी एट हो गया ना, सिक्सटी नाइन आएगा। एफ ई तो आयरन का है। Primary role of tannins, tannins का मेडिसिनल प्लांट्स में क्या रोल, टैनिन्स तो बिल्कुल बेसिक हमारे एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी रखते हैं ना। जब टैनिन्स के बारे में पढ़ोगे ना, टैनिन्स के यूज देखोगे तो सब में कॉमन तो आता ही है कि एस्ट्रिंजेंट तो होते ही होते हैं ये, है ना। तो आपका एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी ऑप्शन डी में दिया है। Next, which alkaloid is derived from bark of cinchona tree and is used in treatment of malaria. Cinchona के बारे में बहुत बार बताया, सिनकोना जो है हमारा क्विनोलिन एल्कलॉइड्स में आता है, इसमें क्विनिन और क्विनिडीन प्रेजेंट होते हैं, क्विनिन होता है, क्विनिडीन होता है, है ना। तो क्विनिन जो होता है आपका सेरिब्रल मलेरिया के लिए, सेरिब्रल जो मलेरिया होता है उसमें ड्रग ऑफ चॉइस होता है हमारा क्विनिन, है ना। तो कह रहे हैं कि बार्क ऑफ सिनकोना ट्री से आपका मिलता है और मलेरिया में यूज करता है, तो आपका सिंपल क्विनीन होना था। ओके, तो आपका जो आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा क्विनीन। नेक्स्ट है what is the name of process in which molecule जैसे glucose are broken down anaerobically, anaerobically broken down होते हैं। देखिए फर्मेंटेशन है, डिकॉक्शन, इन्फ्यूजन, एक्सट्रैक्शन, तो बिल्कुल सिंपल है, ऑप्शन ए फर्मेंटेशन हो जाएगा। जैसे what is the term for the study of physical, chemical and biological properties of drug obtained from natural source, pharmacology, cognosy, ceutics, pharmacy, तो फार्माकोग्नोसी हो जाएगा। नेचुरल सोर्स जो ड्रग ऑब्टेन होती है उनकी फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज जो स्टडी करेंगे फार्माकोग्नोसी में ही करेंगे ना, ऑप्शन बी। जैसे plant derive substance is commonly use as flavouring agent है ये, और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी भी है। देखिए फ्लेवरिंग एजेंट है, क्विनिन तो आपका होगा नहीं, है ना, मलेरिया में यूज होगा, तो ऐसा कुछ है नहीं, फ्लेवरिंग नहीं है इसका। कैप्सेसिन दिया है जो आपका कैप्सिकम में होता है, पंजेंट प्रिंसिपल होता है कैप्सेसिन। वैनिलिन दिया है, कुरकुमिन, कुरकुमा लोंगा, हल्दी में, टर्मरिक में कुरकुमिन येलो कलरिंग सब्सटेंस होता है ये ना। तो आप अब देखिए इन चारों में से ऑप्शन, फ्लेवरिंग एजेंट तो मेरे हिसाब से वैनिलिन मुझे तो सही लग रहा है ऑप्शन, मेरे हिसाब से तो वैसे मुझे तो सी लग रहा है, बाकी आप लोग बताना अपने अपने कमेंट्स की आपको क्या सही लगता है इसमें। ओके, सेवेंटी थ्री में। नेक्स्ट है what is the main role of stomata. Stomata का रोल बताना है, प्लांट के लीव्स में स्टोमेटा जो होते हैं उनका रोल क्या है, वाटर ट्रांसपोर्ट करेंगे, gas exchange, nutrient absorption, mechanical support. तो क्या करते हैं, गैस एक्सचेंज में इनका रोल होता है ना, ऑप्शन आपने बिल, बिल्कुल सही करा होगा। मतलब what class of compound is responsible for characteristic colour of plant, plant के कलर के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं, often used as natural dyes. Okay, alkaloids हैं, टैनिन्स हैं, फ्लेवोनॉइड्स है, ग्लाइकोसाइड, तो ये फ्लेवोनॉइड्स हो जाएंगे ना, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है term for substance that are used to mask unpleasant taste of pharmaceutical formulation. देखिए जो अनप्लीजेंट टेस्ट होता है उसको मास्क करेंगे, देखिए इमल्सीफायर करेंगे, डिमल्सेंट्स करेंगे, फ्लेवरिंग एजेंट करेंगे, प्रिजर्वेटिव्स, तो बिल्कुल सिंपल है, हमारे फ्लेवरिंग एजेंट्स करेंगे, है ना। नेक्स्ट है main active alkaloid in opium poppy. Opium poppy जो पापावर सोमनीफेरम पापावरेसी फैमिली होती है, इसका मेन एक्टिव एल्कलॉइड कौन सा होता है, निकोटिन, मॉर्फिन, एट्रोपिन, एफेड्रिन, तो बिल्कुल सिंपल है, मॉर्फिन हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है term phytopharmaceuticals refer to synthetic drug, herbal drug, microbial drug है, बायोटेक्नोलॉजिकली प्रोड्यूस्ड ड्रग, तो ये हमारे हर्बल ड्रग्स के लिए यूज होगा फाइटोफार्मास्यूटिकल्स। ओके, नेक्स्ट है what is the primary purpose of peak flow meter in the management of asthma. Asthma की मैनेजमेंट में जो पीक फ्लो मीटर का primary purpose monitoring blood glucose level दिया है ऑप्शंस में, और क्या दे रखे हैं, Assessing lung functions, measuring blood pressure, evaluating kidney function. तो इसका ये असेसिंग लंग फंक्शन हो जाना चाहिए ना। जैसे what is the primary role of anticoagulant medications in health care? Anticoagulants medications का रोल क्या है? देखिए ये बीपी ब्लड प्रेशर को लोअर करेगी, बिल्कुल नहीं करेगी। प्रिवेंट करेगी ब्लड क्लोट फॉर्मेशन, सही है। एंटीकोएगुलेंट मतलब कोएगुलेशन को नहीं होने दे रही, ब्लड क्लोट फॉर्मेशन जो होता है उसको प्रिवेंट करेगी, बिल्कुल सही है। रिलीविंग पेन या फिर प्रमोटिंग स्लीप, ऐसा नहीं होगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। Primary role of pharmaceutical sale representative जो होता है उसका प्राइमरी रोल क्या है सेल रिप्रेजेंटेटिव का? To dispense medications to patients करेगा, बिल्कुल नहीं करेगा। To promote and sell pharmaceutical product to health care professional, सही है, ये सेल रिप्रेजेंटेटिव है तो क्या करेगा, सेल करेगा ना। To promote and sell pharmaceutical product to health care professionals, to conduct clinical trials for new drug, to regulate drug price. तो आपका आंसर तो ऑप्शन बी ही राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट है name of organ that filter the blood. Blood को फिल्टर करेगा कौन? लीवर, किडनी, पैनक्रियाज, स्प्लीन, तो अपना किडनी करेगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है primary function of anti emetic medication. Anti emetic क्या करेंगे? एमेसिस को रोकेंगी एंटी एमेटिक, तो पेन रिलीफ कराएंगी क्या? एंटी इन्फ्लेमेटरी होंगी, प्रिवेंशन ऑफ वॉमिटिंग या ब्लड प्रेशर रेगुलेशन, तो प्रिवेंट करेंगी वॉमिटिंग को। Okay, next in the context of drug administration what does the term topical refers? Topical का मतलब क्या है? टॉपिकली जो टॉपिकली अप्लाई करते हैं, जैसे कि देखिए ओरली इंजेस्टेड मेडिकेशन तो नहीं होंगी टॉपिकल में। मेडिकेशन अप्लाई टू स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन, बिल्कुल सही हो गया option B. Injectable medication या inhaled medication, answer is option B, है ना। नेक्स्ट है which of the following is water soluble vitamin. तो आपका ये तो बिल्कुल बेसिक है, जब विटामिन स्टार्ट करते हैं तो हम पढ़ते हैं फैट सोल्यूबल कौन से होता है, वाटर सोल्यूबल कौन से होता है। वाटर सोल्यूबल विटामिन बी और सी आते हैं, फैट सोल्यूबल में विटामिन ए डी ई के आते हैं, है ना। तो आप देख लीजिए आप आ, तो विटामिन ए डी ई के तो आपके फैट सोल्यूबल में आता है, वाटर सोल्यूबल में आपका विटामिन बी और विटामिन सी आता है। ऑप्शन आपने बी कराया तो बिल्कुल सही राइट है आपका आंसर, है ना। विटामिन का ये क्वेश्चन भी ईजी है। Next, a complete blood count measures the level of which blood component. तो कंप्लीट ब्लड काउंट जो क्या मेजर करता है, आपके आरबीसीज, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, इन सबको मेजर करता है, और आपका हीमोग्लोबिन हीमाटोक्रिट को मेजर करेगा। ऑप्शन आपने बी करा तो बिल्कुल राइट है। जैसे normal range for fasting blood glucose level in milligram per decilitre. Okay, तो फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज लेवल का normal range less than fifty M G per D L, seventy to ninety nine M G per D L, hundred to one forty nine M G per D L, over two hundred M G per D L. तो ऑप्शन भी हो जाएगा seventy to ninety nine M G per D L. Okay, next pharmaceutical unit operations is carried out to reduce particle segregation. तो कौन सा जो है फार्मास्यूटिकल यूनिट ऑपरेशन होता है जो करते हैं किसके पार्टिकल सेग्रीगेशन को रिड्यूस करने के लिए? ग्रैनुलेशन, फिल्टरेशन, वैक्यूम ड्राइंग करेंगे, बॉइलिंग, तो ग्रैनुलेशन करेंगे ना, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है paracetamol is an example. तो पैरासीटामोल क्या है? Active pharmaceutical ingredient A P I है, डाइल्यूएंट है, बाइंडर है, लुब्रिकेंट है, क्या है फार्मास्यूटिकल जो पैरासीटामोल पी सी एम, बिल्कुल सिंपल। देखिए option A active pharmaceutical ingredient. Okay, Next, in India what does AYUSH A Y U S S stand for in the context of health care? AYUSH का फुल फॉर्म देखिए एडवांस होगा क्या, ए से बिल्कुल नहीं होगा, ऑल्टरनेटिव भी नहीं होगा, ऑल भी नहीं होगा, बचा क्या option C Ayurveda, yoga, Unani, Siddha and homeopathy, option C है ना। नेक्स्ट नाइन्टी वन क्वेश्चन में क्या दिया आपको, नाइन्टी वन देखिए, which vitamin deficiency can lead to disease known as scurvy. देखिए एक ही एग्जाम में विटामिन सी के ऊपर दूसरा क्वेश्चन है, एक तो कोलाजन की सिंथेसिस के लिए पूछा, दूसरा स्कर्वी, तो विटामिन सी की डेफिशिएंसी से हमारी स्कर्वी डिजीज होती है। ऑप्शन आपने सी बिल्कुल राइट करना था, विटामिन सी की डेफिशिएंसी से स्कर्वी डिजीज होता है। ओके, नेक्स्ट है which vitamin deficiency can result in the development of night blindness. Night blindness होता है हमारा विटामिन ए की डेफिशिएंसी से नाइट ब्लाइंडनेस होता है, विटामिन ए की डेफिशिएंसी से नाइट ब्लाइंडनेस। देखिए विटामिन के जितने भी क्वेश्चन हैं मैं आपको फिर से बता रही हूँ, विटामिन के सिक्सटी फाइव क्वेश्चन का मैंने अभी वीडियो डाला था, अभी थोड़ा ही टाइम हुआ है, तो विटामिन के क्वेश्चंस जो है जितने भी आए ना इसी वीडियो में आपको मिल जाएंगे, आप ये वीडियो जरूर चेक करना है ना। मेरे को अगर दिमाग में रहा, याद रहा तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी दे दूंगी। ओके, नेक्स्ट है which of the following is not a principle of size reduction. Size reduction का प्रिंसिपल नहीं है, इंपैक्ट होता है, एट्रिशन होता है, कटिंग होता है, रेडिएशन नहीं होता। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। जैसे honey is rich source of curcumin, phenytoin, fructose, albendazole. देखिए ऑप्शन सी किस टाइप के ऑप्शन दिए हुआ है, देखिए हनी में कुरकुमिन होगा, फेनिटोइन आपकी hydantoin derivative five five di hydantoin anti जो आप एपिलेप्सी में ड्रग पढ़ते हैं ना, ये एंटी एपिलेप्टिक ड्रग होती है, तो हनी में होगी क्या, एल्बेंडाजोल। देखिए किस टाइप के ऑप्शंस आपको ऑप्शन सी फ्रक्टोज ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of the following is not a method of sterilization का मेथड नहीं है। ड्राई हीट स्टरलाइजेशन होता है, बिल्कुल होता है, मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन बिल्कुल होता है, इथाइलिन ऑक्साइड भी होता है, कोल्ड वाटर स्टरलाइजेशन नहीं होता। ऑप्शन डी राइट करना था आपने। जैसे which mosquito species is the primary vector for transmitting, जो मलेरिया पैरासाइट को ह्यूमंस में ट्रांसमिट करती है, तो हम पढ़ते हैं ना मलेरिया जो होता है मॉस्किटो के काटने से फैलता है मलेरिया, है ना, तो कौन सी मॉस्किटो स्पीसीज होती है, तो ये आपके Aedes mosquito, Anopheles mosquito, Culex mosquito या इक्सोड्स मॉस्किटो। तो या एनोफिलीज जो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो के बाइट करने से होता है ना मलेरिया, ऑप्शन बी हो जाएगा एनोफिल्स मॉस्किटो। नेक्स्ट है which of the following is not a primary role of pharmacist in community pharmacy setting में जो फार्मासिस्ट का प्राइमरी रोल कौन सा नहीं है, dispensing prescription medications, providing medical diagnosis, तो डायग्नोज थोड़ा ना करेंगे फार्मासिस्ट, है ना, तो नोट में मेरे हिसाब से तो ऑप्शन बी ही आ जाएगा, बाकी और दो ऑप्शन और पढ़ लीजिए, आंसर तो बी हो गया। Counselling patients on medications use सही है और मॉनिटर करें ड्रग इंटरेक्शन, तो आपका ऑप्शन बी ही राइट हो गया। ओके, हाइपरग्लाइसेमिया सभी को पता है, देखिए नाम से देखिए हाइपर मतलब ज़्यादा, ग्लाइसेमिया मतलब ग्लूकोज, तो मतलब क्या है ग्लूकोज ज़्यादा हो रहा है। वो ऑप्शन देखिए नॉर्मल ब्लड शुगर नॉर्मल तो होगा नहीं क्योंकि हाइपर लिखा हुआ है, हाई ब्लड शुगर बिल्कुल सही है, लोअर में तो हाइपो होता है, वेरी लो भी नहीं होगा, ऑप्शन बी हाइपर में मतलब कि high blood sugar levels. Okay, नेक्स्ट है India is known for its production of generic medicine, ठीक है। तो जेनरिक मेडिसिन के बारे में कह रहे हैं, प्राइमरी एडवांटेज क्या है जेनरिक ड्रग्स का? देखिए they are typically more expensive, देखिए ऐसा तो नहीं होता, जेनरिक एक्सपेंसिव थोड़ा ना होती है, वो तो रीजनेबल प्राइस पे अवेलेबल होती है। They are not subject to regulatory approval, ऐसा भी नहीं है। They are more affordable alternative to brand drug, they have shorter shelf life, ऐसा भी नहीं होता। ऑप्शन सी हो जाएगा। ओके, मोर अफोर्डेबल अल्टरनेटिव होते हैं ब्रांड नेम ड्रग के लिए। ओके, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, मोर अफोर्डेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हंड्रेड क्वेश्चन, तो इसमें हंड्रेड क्वेश्चन पूछे गए हैं ना इस पेपर में। Following lipid is common known as bad cholesterol, तो मैंने आपको बता रखा है गुड कोलेस्ट्रॉल कौन सा होता है, बैड कौन सा होता है ना, तो बताइए बैड कोलेस्ट्रॉल, गुड तो होता है कौन सा, एच डी एल। गुड तो कौन सा होता है, high density lipoprotein, H D L होता है, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन। बाकी प्लेटलेट्स, चाइलोमाइक्रोन या L D L low density lipoprotein. अब बता देंगे बैड कौन सा है, which of the following lipid is known as bad cholesterol. तो गुड तो मैंने आपको बता दिया, हाई डेंसिटी एच डी एल होता है। अब बैड का नाम आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। ये चार ऑप्शंस आपके पास है, तो आपने इसका आंसर हमेशा की तरह एक क्वेश्चन का आंसर तो आप जो कमेंट बॉक्स में देते ही हैं, इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। और देखिए इस पेपर में जो है हमारे हंड्रेड क्वेश्चंस आए हैं, तो देखिए इसमें से हंड्रेड में से लगभग दस या उससे ज़्यादा क्वेश्चन तो आपका जो एक पेपर पहले भी हुआ था ओ एस एस सी का ना, वो आप पेपर देखना, मैंने चैनल पर डाला भी हुआ है, तो उस पेपर में से दस से ज़्यादा ही क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं हमेशा आपसे यही की बात कहती हूँ कि प्रीवियस पेपर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। ओके, और जो है कट ऑफ आप लोग बहुत बार कह रहे थे कि मैम इसकी कट ऑफ बताई थी कि पेपर अब आप लोग देख सकते हैं कितना ईजी पेपर है, ठीक है। तो अब मैंने आपको आंसर्स बताए, उसके अकॉर्डिंग आप लोग बताना कि आपके कितने आंसर्स ठीक हो रहे हैं, अपने अपने जो स्कोर है कमेंट बॉक्स में बताना, उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग कट ऑफ का आइडिया लगाएंगे। बाकी देखिए पेपर इजी है तो आपके अस्सी अस्सी क्वेश्चंस तो ठीक होने ही होने चाहिए। ओके, तो फिर हम देख लेंगे, आप जो है अपने जो है स्कोर कमेंट में बताना। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। Okay, thank you.